पिछले वीडियो में हमने देखा था कि मैक्स अपनी इन्वेंट्री के अंदर हाथ घुसाता है और उसके अंदर से न्यूट्रिशन टॉनिक निकाल लेता है। ये सभी न्यूट्रिशन टॉनिक उन्होंने जो पिछली बार जितने भी टास्क पूरे किए थे उससे जो रिवॉर्ड मिले थे उनको इकट्ठा करके रखा हुआ था अपनी इन्वेंट्री के अंदर। यह जो न्यूट्रिशन टॉनिक होता है यह उस जो मैक्स था उसकी 20 परसेंट जो शक्ति थी उसको वापस स्टोर कर देता है और अपनी फुल पोटेंशियल के साथ लड़ेगा। मैक्स उन सभी न्यूट्रिशन बोतलों को पी लेता है और अपनी एनर्जी को वापस ले लेता है। यह देखकर मैक्स का जो दूसरा क्लोन था जो मैक्स के ऊपर अटैक करने के लिए आता है, लेकिन मैक्स उसे देख लेता है और जो उसके ऊपर अटैक कर रहा था और उसके अटैक से बच जाता है। और मैक्स अपने हाथ को बाहर निकाल कर उसके ऊपर पंच करता है, जिससे उसके मुंह पर जोरदार पंच लगता है और वह जो क्लोन वाला मैक्स था वह दूर जाकर गिरता है। और मैक्स हंसता हुआ बोलता है कि अच्छा तो मुझे पौष्टिक टॉनिक से मेरी ताकत वापस आ रही है। फिर से मैक्स अपनी इन्वेंट्री के अंदर हाथ घुसाता है और उसके अंदर से न्यूट्रिशन की तीन चार बोतलें निकाल लेता है और उन्हें पीने लगता है। जब वह न्यूट्रिशन बोतलों को पी रहा था तो वह जो क्लोन था वह मैक्स के ऊपर लगातार अटैक करता है, लेकिन मैक्स उसके जो अटैक थे उनको लगातार डोज करता रहता है। जब मैक्स उन न्यूट्रिशन बोतलों को पीकर ख़त्म करता है तो मैक्स का क्लोन मैक्स के ऊपर अटैक कर देता है और उसके गले को पकड़ने की कोशिश करता है। जैसे उसका गला पकड़ में आता है तो वह उसके ऊपर अपने जो मैक्स का क्लोन मैक्स के ऊपर अटैक करने के लिए अपनी तलवार को बहुत ही एनर्जी के साथ हंसते हुए उसके ऊपर अटैक करवा देता है और उसके पेट के अंदर दसाने की कोशिश करता है। तभी मैक्स अपनी इन्वेंट्री को एक्टिव कर देता है। मैक्स अपनी तलवार को और उसके क्लोन के अंदर दसा देता है, जिससे उस मैक्स का जो क्लोन था उसके अंदर वो तलवार घुस जाती है और उसे कुछ एहसास होता है कि क्या हुआ। मैक्स के क्लोन ने जो तलवार घुसाई थी वो मैक्स के अंदर नहीं बल्कि मैक्स की इन्वेंट्री के अंदर गई थी और मैक्स उससे बच गया था। और मैक्स अपनी इन्वेंट्री को बंद कर देता है और वो सोचता है, हंस, अब जाकर मैंने जो सोचा था वो हो गया, नहीं तो मैं मर ही जाता। जैसे ही मैक्स अपने क्लोन को मार देता है तो उसे अनाउंसमेंट सुनाई देती है कि आपने अपनी जो जेड बॉडी थी उसको 100 परसेंट रिवाइव करवा लिया है और अब आपको शरीर ट्रांसफ़र किया जा रहा है। तभी मैक्स के सिस्टम में अनाउंसमेंट होती है कि अब आपका शरीर पूरी तरीके से ठीक हो गया, अब हेल में जो सिस्टम चलता था वो आप अर्थ पर भी यूज कर सकते हो। इधर हम देखते हैं कि जो मैक्स था उसका शरीर पूरी तरीके से ठीक हो गया था। जैसे मैक्स को अपना शरीर मिलता है तो वो कहता है, हंस, अब जाकर मुझे खुशी हुई कि मुझे अपनी ताकत वापस मिल गई है। तभी मैक्स का जो सिस्टम था वो मैक्स को बताता है कि आपके पास अनरीड मैसेज पड़े हुए, क्या आप उनको चेक करना चाहते हो। मैक्स सोचता है कि अनरीड मैसेज चलो चेक करते हैं क्या है, और एस पर क्लिक कर देता है। उस मैसेज में लिखा होता है कि हम हेल के किंग का वेलकम करते हैं। हेल का किंग जब अर्थ पर चला गया था तो उस समय हेल के ऊपर बहुत से इंसानों ने अटैक कर दिया था और हमारे समय और स्थान को पृथ्वी के पत्थरों से सील कर दिया गया था। इससे लिए हमें पेंथेन के सभी लोगों को उनका वेट है ताकि वह किंग ऑफ हेल हमें बचाने के लिए आए। तो मैक्स बोलता है तो अच्छा आप सब लोग मेरी मदद चाहते हो, मुझे तो कोई भी अस्सी सालों तक कोई भी बचाने के लिए नहीं आया था, जैसे मैं यहाँ का राजा बना तो आप लोग मुझे बचाने के लिए बोल रहे हो, ऐसा उन्हें मैक्स कहता है और अपनी मिडिल फिंगर को उन्हें दिखाने लगता है।
और मैक्स
अपनी मिडिल फिंगर दिखाते हुए बोलते हैं आई फक यू कमीनो। सीन शिफ्ट होता है और हम हॉस्पिटल के अंदर जो मैक्स था उसके कमरे के अंदर वह अपने एक खास पुशअप लगा रहा था। यह देखकर डॉक्टर और उसकी माँ एकदम ही हैरान हो गए थे कि कल तक तो ये कितना बीमार लगता था और आज एकदम से ठीक कैसे हो गया। तो मैक्स की माँ डॉक्टर से बोलते हैं क्या मैं अपने बेटे को घर पर ले जा सकती हूँ? तो डॉक्टर बोलता है कि हाँ बिल्कुल आप उन्हें ले जा सकते हो।
जब
मैक्स की नज़र दरवाजे पर जाती है तो डॉक्टर और उसकी माँ बात कर रहे थे तो उनकी बातों को सुन लेता है कि उन्हें आज से छुट्टी मिल जाएगी और वह टैक्सी लेकर अपने घर की ओर रवाना हो जाते हैं।
जैसे
जैसे ही मैक्स और उसकी माँ घर पर पहुँचते हैं तो उसकी माँ उसे कमरे के अंदर छोड़ती हुई बोलती है तुम अंदर चलो, मैं अगले दरवाजे पर आ रही हूँ, तुम वहाँ जाकर मेरा वेट करो। जैसे ही मैक्स अंदर जाता है तो वह किसी लड़की को पैसे चुराते हुए देखता है और वह उसे बहुत ही ध्यान से देखता है और बोलता है ये कौन है।
और
वो लड़की जो थी वह मैक्स को देखकर एकदम हैरान हो जाती है और खड़ी हो जाती है। तभी पीछे से उसकी मैक्स की माँ आती हुई बोलती है मैक्स चलो खाना खाते हैं।
और
मैक्स की माँ की नज़र उस लड़की पर पड़ जाती है तो उसे बोलते हैं जीसू आप कहाँ थे, मैंने आपको कितने कॉल किए लेकिन आपने तो किसी भी कॉल का उत्तर भी नहीं दिया है। जीसू नाम सुनकर मैक्स के रोंगटे खड़े हो जाते हैं और अपनी आंखें चोरी कर लेता है। अभी मैक्स की माँ बोलते हैं क्या तुमने फिर से ऐसा किया? और जीसू को देखते हैं जो उसकी माँ से ज़्यादा बात नहीं करती और चुपचाप वहाँ से निकल जाती है। और मैक्स को याद आता है कि उसकी एक लौती छोटी बहन जीसू थी और वह उसे कैसे भूल गया। जीसू बाहर जाती हुई मैक्स से बोलती है कि अच्छा लगा आप ठीक हो गए, और वह मैक्स से बोलती है हमारे लिए हर दिन एक नरक जैसा लगता था। मैक्स यह सुनकर अपनी गर्दन को नीचे झुका लेता है और उसे कुछ भी नहीं बोल पाता। तभी मैक्स की माँ पीछे से जूसी को आवाज़ लगाते हुए बोलती है कि जूसी तुम फिर से कहाँ जा रही हो, बता के तो जाओ।
जब
जूसी आगे बढ़ रही थी तो हमें गेट की तरफ बहुत ही जोरदार आवाज़ आती है तो मैक्स और उसकी माँ का ध्यान भी गेट की तरफ जाता है। और यह जो आवाज़ करने वाले थे वो और कोई नहीं बल्कि वही थे जो हॉस्पिटल में उसकी माँ को धमकाने के लिए आए थे और वो जोर जोर से गेट को बजाते हैं। उनमें से एक बंदा उस गेट को जोर जोर से लात मार रहा था, उनसे बोल रहा था कि जल्दी से जल्दी गेट को खोलो, जल्दी से जल्दी गेट को खोलो, खोल रही को नहीं खोल रही, उनको धमकाने लगता है। और जूसी आगे बढ़ रही थी तो उसकी माँ पीछे से बोलते कि तुम वहाँ कहाँ जा रही हो, इधर आओ वापिस। जो बंदा गेट को लात मार रहा था वह बोलता है मुझे पता है कि तुम अंदर ही हो, जल्दी से जल्दी दरवाज़ा खोल दो। पीछे से मोटा आदमी बोलता है यह घर है या झोपड़ी। तभी दूसरा बंदा बोलता है क्या हम इसे तोड़ दें। तभी जीसू अंदर से बाहर निकलती है और उन दोनों को देखकर बोलती है तुम बहुत शोर मचा रहे हो।
और वहाँ से चली जाती है। वह मोटा बंदा जीसू को देखता हुआ बोलता है, यह कौन थी? तभी वह बोलता है दूसरा बंदा कि यह इस परिवार की बेटी लगती है। उनमें से एक घर के अंदर एंटर कर जाता है और मैक्स की माँ उसके सामने आकर कहती है, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं आपको बताना चाहती थी, मैं भूल गई कि आज मेरे बेटे को हॉस्पिटल से छुट्टी मिलने वाली थी और वह उस आदमी को पैसे देने लगती है। मेरे पास अभी तो इतने ही पैसे हैं और बाकी के मैं बाद में लौटा दूँगी। तभी वह दूसरा बंदा बोलता है कि मैं इतने से पैसे के लिए यहाँ पर आया था और वह मैक्स की माँ को एक ज़ोरदार धक्का देता है और उसे मारता है तो वह नीचे गिर जाती है। यह देखकर मैक्स को बहुत ही तेज गुस्सा आता है। तभी वो दूसरा बंदा गेट से एंटर करने लगता है और जैसे ही वो एंटर करता है तो उसका साथी उसकी तरफ बहुत तेज गति से किसी ने मारकर फेंका था तो उससे पूछता है कि यार तुम्हें किसने मारा, तो वो बताता है कि वो रहा सामने खड़ा हुआ। तो वो, वो मोटा वाला बंदा बोलता है कि क्या तुम कहना क्या चाहते हो? तो मैक्स उससे बोलता है कि मैं तुम्हें तब से हेर रहा हूँ और तुम अब जाकर मुझे मिले हो। तो तभी वो मोटा बंदा मैक्स से बोलता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे होगी मेरे दोस्त को मारने की। मैक्स यह सुनकर उस बंदे को मारने के लिए आगे बढ़ जाता है और उसका जबड़ा पकड़कर उसे ज़ोर ज़ोर से चाटे लगाने लगता है और उसका, उसके चाटे लगाने के कारण से उसके मुंह से खून आने लगता है और वह चाटे इतने ज़ोरदार होते हैं कि उसके जबड़े तक टूट जाते हैं। और इसके बाद में मैक्स उसे एक तरफ फेंक देता है। तभी वह मोटा बंदा जो था वह देख सोचता है कि यार मैं मैक्स से इस तरीके से नहीं जी सकता हूँ, मुझे कोई चाल चलनी होगी। तो उसे पास ही में एक चेयर नज़र आती है तो सोचता है कि मुझे इस चेयर से उसे मारना होगा और, और चेयर उठाकर वह उसके ऊपर अटैक कर देता है। उस अटैक के कारण वो सोचता है कि मैं इसे हरा सकता हूँ। मैक्स उसके मुंह पर मुक्का मार देता है और वह चेयर टूट जाती है और वह बंदा पीछे जाकर गिर जाता है। तभी उसके साथ वाला बंदा अपनी पास से चाकू निकालता है और मैक्स के ऊपर अटैक करता है। वह मैक्स को चाकू दिखाता हुआ बोलता है कि मैं अब तुम्हें नहीं छोड़ूंगा और मैक्स के ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन मैक्स को उससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है। वह उसके पास बहुत ही तेज गति से आता है और उसके हाथ को पकड़ लेता है और उसके हाथ को इतनी ज़ोरदार पकड़ता है कि वह चिल्लाने लगता है और उसके हाथ को वहीं से तोड़ देता है। उसके हाथ का चाकू नीचे गिर जाता है और जिसका हाथ टूटा था वह बंदा जोर जोर से चिल्लाने लगता है। तभी वो मोटा वाला बंदा मैक्स को धमकाता हुआ बोलता है, तुम क्या सोचते हो कि तुम इस तरीके से करके तुम बच सकते हो? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तभी मैक्स बोलता है, अगर तुम ऐसा सोच रहे हो तो मैं तुम्हें मार दूंगा। इतने में मैक्स की माँ मैक्स को चिल्लाती हुई उसे रोकती है। तभी मैक्स पीछे देखता है और उसकी माँ को देखने लगता है और मैक्स की माँ मैक्स से बोलती है, नहीं मेरे बच्चे ऐसा मत करो, रुक जाओ। और वो दोनों बहुत ही स्पीड से वहाँ से निकलने लगते हैं और अपनी कार को स्टार्ट करके बहुत ही जल्दी वहाँ से रवाना हो जाते हैं। जब वो दोनों वहाँ से जा ही रहे थे तो आपस में बात करते हुए वहाँ से निकलते हैं। तभी उस मोटे वाले आदमी की नज़र मैक्स की बहन के ऊपर पड़ती है और वह बोलता है, ये तो वही लड़की है ना।
जो हमें वहाँ मिली थी। इधर मैक्स की माँ मैक्स के घर पर यह बताती है कि जब तुम कोमा में चले गए थे तो तुम्हारे पीछे क्या क्या हुआ। मैक्स की माँ मैक्स से बोलते हैं कि जब तुम बीमार हो गए थे तो मैंने सोचा कि तुम थोड़े दिनों बाद में ठीक हो जाओगे और उठ जाओगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और हमारे पास जितने भी पैसे बचे हुए थे वो तुम पर खर्च हो गए और अब मैंने तीन कंपनियों से पैसे उधार लिए थे जो मैं उन्हें चुका नहीं पा रही हूँ, इसलिए ये ऐसे लोग आ रहे हैं। मैक्स की माँ मैक्स को बताती हैं कि अब इनका पैसा चुकाना इतना आसान नहीं होगा, अभी हमारे जो ऋण है वो बहुत ही अधिक हो गया है। यह सुनकर मैक्स बोलता है कि जीसू के बारे में बताओ, जीसू अभी भी स्टूडेंट है क्या और उसे क्या हुआ क्या हुआ है, वो ऐसे क्यों रहती है। यह सुनकर मैक्स की माँ मैक्स को बताते हैं कि दो साल पहले ही उसने अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी और वह हमारी मदद करने के लिए उसने एक रेस्टोरेंट में पार्ट टाइम जॉब करने लगी थी। यह सुनकर मैक्स बोलता है, माँ आपको उसे रोकना चाहिए था और उसे स्कूल भेजना चाहिए था। तभी मैक्स की माँ बोलती है, मैंने उसे बहुत ही रोका था लेकिन वह आपकी मदद करना चाहती थी और आपको ठीक करना चाहती थी और आपको जीवित रखने में वो अपनी पूरी मदद करना चाहती थी, इसीलिए उसने अपने स्कूल को छोड़ दिया और हमारी मदद करने लगी। जब वो दोनों बात ही कर रहे थे तभी मैक्स की माँ का फ़ोन वाइब्रेट होने लगता है और उसमें रिंग आती है, तो उसकी माँ उसे फ़ोन को उठाने के लिए चली जाती है। जैसे ही मैक्स की माँ उस फ़ोन को देखती हैं तो बोलती है, अरे ये तो वही है जो अभी आए थे। तभी मैक्स बोलता है, लाओ ये फ़ोन मुझे दे दो। मैक्स फ़ोन उठाता है और बात करते हुए बोलता है कि अभी भी आपको बात समझ में नहीं आई। और मैक्स बात करता है तो वो कॉल वाला बंदा मैक्स को कुछ ऐसा बताए जिसकी वजह से उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है और मैक्स उस बंदे से बोलता है, ये क्या बोल रहे हो तुम, तुम्हें पता है तुम क्या कर रहे हो। तभी हम उन दोनों गुंडों की कार को देखते हैं जिसके अंदर मैक्स की बहन को किडनैप करके रखा हुआ था और वही मोटा बंदा मैक्स से बात कर रहा था और वह मोटा बंदा मैक्स से बोलते हैं, तो अगर आप सौ मिलियन लाकर मुझे दे देते हो तो मैं तुम्हारी बहन को छोड़ दूंगा और मुझे नहीं लगता कि तुम्हें सौ मिलियन कमाने में ज़्यादा मुश्किल होगी। जितनी पावर तुम्हारे अंदर है उस हिसाब से तुम सौ मिलियन बहुत ही आसानी से कमा सकते हो। अगर तुम चाहते हो तुम्हारी बहन ठीक रहे तो तुम किसी चीज़ के बारे में बिल्कुल भी मत सोचना, ठीक है ना। उस मोटे आदमी की बात को सुनकर मैक्स को बहुत ही जोरदार गुस्सा आता है। इधर मैक्स को इतने गुस्से में देखकर उसकी माँ उसे बोलते, क्या हुआ बेटे, तुम इतने गुस्से में क्यों हो? मैक्स अपनी माँ से बोलता है, मैं बाहर जा रहा हूँ, थोड़ी देर बाद मैं यहाँ वापस आ जाऊँगा। यह सुनकर उसकी माँ बोलती है, रुको मैक्स, कहाँ जा रहे हो? मैक्स, अगर तुमने किसी को चोट पहुँचाई तो तुम्हें जेल हो जाएगी और मैं जी नहीं पाऊंगी। मैक्स की माँ ऐसा कहती है।
यह सुनकर मैक्स रुक जाता है और सोचने लगता है, अरे मैं उन्हें मारकर इस चीज़ को समाधान नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि यह हेल नहीं है जो मैं किसी को भी मार दूँ। इतना सोचने के बाद में मैक्स अपने सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है और वह जैसे ही अपने सिस्टम को एक्टिवेट करता है तो वह सिस्टम केवल उसे ही दिखाई देता है, उसकी माँ को दिखाई नहीं देता है। तो उसकी माँ उसे बोलती है, क्या हुआ बेटे, तुम कैसे खड़े रह गए? मैक्स अपनी माँ की तरफ देखता हुआ बोलता है, चिंता मत करो माँ, कुछ भी नहीं होगा अभी, देख लेना।
मैक्स का सिस्टम मैक्स को बताता है कि अब आपको रिवॉर्ड के रूप में बोनस बेसिक स्किल मिलने वाली है और इस उसे स्किल के रूप में चार ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें एक पॉइजन होती है, एक स्किल और होती है, हेल्प है, फ्लेम होती है और एक समन शेडो होती है। मैक्स उन्हें देखता हुआ सोचता है, यार मुझे कौन सी स्किल को यूज़ उसे सेलेक्ट करना चाहिए। और इसके बाद मैक्स उस स्किल को सिलेक्ट कर लेता है। तो बत, तो इसी के साथ ही एपिसोड ख़त्म होता है। तो अब बताइए कि मैक्स है ना जो कौन सी स्किल को सिलेक्ट करेगा, और कमेंट करके सभी बताएँ।